नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। चैत्र माह की Purnima, जिसे चैती पूनम भी कहते हैं, और ये हिंदू वर्ष का पहला महीना है। तो चैत्र पुर्णिमा का विशेष महत्व भी है। इस दिन व्रत रखा जाता है और इस दिन हनुमान जयंती भी मनाई जाती है। तो चैत्र पुर्णिमा के दिन पवित्र नदी सरोवर तीर्थ स्थान पर स्नान करने का, दान करने की परंपरा है। चैत्र पुर्णिमा के दिन अगर स्नान दान किया जाए तो पुण्य फल की प्राप्ति होती है। और इस बार चैत्र पुर्णिमा 5 अप्रैल की सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट पर शुरू होगी और 6 अप्रैल की सुबह दस बजकर चार मिनट पर समाप्त होगी। चैत्र पुर्णिमा का व्रत 5 अप्रैल को ही रखा जाएगा, लेकिन उदय तिथि के अनुसार स्नान दान 6 अप्रैल को किया जाएगा। पूजन विधि क्या है? सुबह सुबह सूर्योदय से पहले उठकर पवित्र नदी सरोवर में स्नान करें या फिर आप नहाने के पानी में गंगा जल डालकर नहा लें। फिर भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करें, व्रत का संकल्प लें, सत्यनारायण भगवान की कथा जरूर करवाएं तो उत्तम रहेगा। पूजा कैसे करेंगे? देखिए, सुबह जल्दी उठकर स्नान करें, घर की सफाई करें और अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बंधनवार जरूर लगाएं और घर के सामने रंगोली बनाएं। पूजा वाली जगह पर गंगा जल का छिड़काव करें और साथ ही तुलसी जी में जल अर्पित करें, गंगा जल और कच्चा दूध मिलाकर। फिर भगवान विष्णु, भगवान गणेश जी, माँ लक्ष्मी को आप ये जल अर्पित करें। आ, उसके बाद अबीर, गुलाल, चंदन, अक्षत, पुष्प, मौली और तुलसी की पत्तियां भगवान को अर्पित करें। फिर सत्यनारायण भगवान की कथा पढ़ें और पूजा में शामिल जितने भी लोग हैं सबको सबको प्रसाद दें और बड़ों का आशीर्वाद लें। खासकर इस दिन आपको दान पुण्य तो करना ही है, लेकिन लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, अल्कोहल से दूर रहना है। और अगर उपवास कर रहे हैं आप, Purnima तिथि का व्रत रख रहे हैं, तो दोपहर में भूल से भी मत सोइएगा।
Purnima के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने से पुण्य तो मिलता है, साथ ही इस दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। आइए जानते हैं कुछ छोटा सा एक प्रयोग जो जीवन की मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा।
देखिए, सबसे पहले तो तुलसी जी की जब आप पूजा करेंगे तो तुलसी जी की भी विशेष पूजा होगी। एक लोटा जल, जल में थोड़ा सा दूध, दो चार बूंद, और इसमें इस दूध वाले लोटे में आपको थोड़ी सी मिश्री, अक्षत, चावल के दाने और पुष्प डालकर फूलों की पंखुड़ी, एक चुटकी हल्दी जाकर तुलसी जी में अर्पित कर दें। अगर कुछ ना हो तो कम से कम जल में हल्दी डालकर ही अर्पित करें। तुलसी को हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र पौधा माना जाता है और हिंदू मान्यताओं के अनुसार हर घर में तुलसी का पौधा होना आपके जीवन में शुभता को बढ़ाता है और इसीलिए हर घर में ये पौधा भी होता है। अब Purnima तिथि है तो विशेष प्रयोग किए जाएंगे। तुलसी की पूजा भी विशेष तरीके से की जाएगी, क्योंकि जहां भगवान विष्णु की पूजा की जाती है वहां पर तुलसी की पूजा जरूर होती है। इसीलिए तुलसी की जो पूजा है आप कैसे करेंगे? देखिए, एक लोटा जल,
अगर आपके घर में बेलपत्र है तो ले लीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। एक लोटा जल, उसमें एक दो बूंद कच्चा दूध अगर आपके पास है तो, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें एक छोटा सा टुकड़ा मिश्री का या फिर गुड़ का डाल दें और एक चुटकी हल्दी डाल दें, एक चुटकी अक्षत डाल दें। अब इसको तुलसी के पेड़ के पास जाइए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए उसमें अर्पित कर दें।
थोड़ा नीचे से घाट पड़ेगा। निदान।
आपके भाग्य को चमकाएगा, आपके जीवन के सारे दुखों को समाप्त करेगा। अब तुलसी मंगल ग्रह के साथ जुड़ा है।
थोड़ा नीचे से घाट पड़ेगा।
तुलसी में आग का तत्व होता है, फायर तत्व, और तुलसी आपके जीवन में स्थिरता भी लाता है, मन को शांति देता है, खुशियां देता है, प्यार देता है, धन देता है।
निदान।
Purnima तिथि के दिन तुलसी के पौधे में लाल धागा यानी मौली धागा जरूर तुलसी के पौधे के तने में बांध देना चाहिए, लपेट देना चाहिए, ताकि लक्ष्मी स्थिर रहे। Purnima तिथि माँ लक्ष्मी की तिथि है, माँ लक्ष्मी को सबसे प्रिय तिथि है और इस दिन अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो लक्ष्मी स्थिर रहती है और जीवन में कभी किसी चीज़ का अभाव नहीं होता।
घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ जाए तो इस दिन एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। तुलसी का पत्ता चार पांच ले लें और एक बर्तन में पानी ले लें, उसके अंदर तुलसी का पत्ता रख कर आप पूरे घर में इस पानी से छिड़काव करें। बाकी बचा पानी किसी भी आप पौधे में डाल दें, आपके घर की परेशानियां समाप्त होगी। अगर जीवन में बहुत ज़्यादा कष्ट है तो लक्ष्मी स्थिर करने के लिए एक लाल कलावा ले लें, मौली धागा जिसको कहते हैं। तुलसी के पौधे में की जब आप पूजा कीजिए, आप पूजा करने के बाद ये कलावा तुलसी के तने में बांध दें और अपनी मनोकामना कहें। कुछ ही दिनों में आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी, जीवन की परेशानियां समाप्त हो जाएगी। तो तुलसी में बहुत सारे जादुई गुण छुपे हैं। वैसे तो तुलसी जी की एक चुटकी मिट्टी लेकर लाल कपड़े में बांधकर अगर इसको रख लें अपने धन के पास तो धन भी बढ़ता है और लक्ष्मी स्थिर हो जाती है। अगर बच्चे ज़्यादा जिद करें तो तुलसी के पौधा के पास आप बच्चे को नियमित रूप से उनका दर्शन करवाएं, प्रणाम करवाएं और तुलसी के पत्ते सेवन करवाएं। अगर आपका व्यापार न चल पा रहा हो तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। तरह से तो एक बर्तन में, पात्र में पानी ले लें, उसमें पाँच छः तुलसी के पत्ते आज के दिन रखकर छोड़ दें और अगले दिन आप इस पानी को पूरे व्यापार स्थल पर छिड़काव करें, बचा हुआ पानी पौधे में डाल दें, आपका व्यापार चलने लगेगा। क्योंकि यह टोटका है, अब ये टोटका करने के समय चुप रहिएगा, सिर्फ भगवान का स्मरण करें तो उत्तम रहेगा। इस दिन तुलसी की मिट्टी का भी प्रयोग किया जाता है। तुलसी की मिट्टी से तिलक जरूर लगाएं। चारों दिशाओं में जय जयकार होगी, आपकी विजय होगी। तो अर्पित करें लाल कपड़े के ऊपर रखकर, फिर थोड़ा सा कुमकुम अक्षत से पूजा करें और माँ लक्ष्मी से धन आने की प्रार्थना करें। फिर माँ लक्ष्मी का कोई भी मंत्र जैसे ओम श्रीं श्रीय नमः का भी जप कर सकते हैं और फिर इसको बांधकर अपने धन के स्थान पर रख लें। ये आपके जीवन में धन की वृद्धि करेगा। वैसे जो आपने श्री हरि के चरणों में सिक्का रखा है उसमें से एक सिक्का उठाकर लाल कपड़े में बांधकर धन के स्थान पर अपने गले में या पर्स में रख लें तो धन की कमी कभी नहीं होगी। और इस सिक्के को संभाल के रखिएगा। जब विशेष तिथि आए तो सिक्के को बीच बीच में रिचार्ज करें। आप कोई भी उपाय करते हैं, प्रयोग करते हैं तो उसको रिचार्ज करने का दिन है, तो इसलिए क्योंकि कोई भी काम करके आप छोड़ देते हैं तो धीरे धीरे उसका जो पॉजिटिव ऊर्जा है वो कम हो जाता है। इसलिए अगर पहले से आपने पूजा करके रखा है सिक्का तो उसको निकाल कर फिर से भगवान के सामने रखें, धूप दीप दिखाकर पूजा पाठ करें, मंत्र जप करें और फिर बांध कर रख दें। Purnima के दिन धन प्राप्ति के उपाय किए जाते हैं, इसलिए इस दिन अगर आप केसर मिला हुआ खीर बनाकर माँ लक्ष्मी को भोग लगाते हैं, प्रसाद के रूप में सब कोई ग्रहण करते हैं, तो जीवन में धन की परेशानी कभी आपको परेशान नहीं करती। आप अगर केसर चूंकि महंगा है, हर कोई नहीं इसको ले सकता है, तो कोई बात नहीं, आप हल्दी का तिलक श्रीहरि के माथे पर लगाएं और उसी जो आपके उंगली में लगा रह गया है अपने माथे पर लगा लें। इससे भी उनका आशीर्वाद आपको मिलेगा, क्योंकि भगवान भाव के भूखे हैं। अब Purnima तिथि के दिन चूंकि ये सिक्का का प्रयोग बहुत मायने रखता है तो आप जरूर करें। और दीपक कम से कम पांच जगह पर जलाने का विधान है। कहाँ जलाएंगे? पहला, आप अपने घर के मंदिर में जलाएं जहाँ पूजा करते हैं। ये दिया घी का हो तो सर्वोत्तम होगा। इस दीपक में लाल धागे की बाती होगी और इसमें एक लौंग होगा। दूसरा दीपक तुलसी के नीचे जलाएं, वो सिर्फ घी का दिया होगा लाल धागे की बाती के साथ। इसमें आपको कुछ नहीं डालना है, लेकिन दीपक में आसन जरूर दें। तीसरा दीपक आपके घर के मुख्य दरवाजे के बाहर जलेगा और चौथा दीपक पास के देवालय में जलेगा। पांचवा दीपक आपके घर के छत पर जलेगा, जो पितर देवों को रास्ते में रोशनी देगा और उनका आशीर्वाद आपके मार्ग में आने वाले बाधाओं को समाप्त करेगा। ये दीपक छत के ऊपर सरसों के तेल का दिया होगा, इसमें रुई की बाती होगी। संभव हो तो दो चार दाने काले तिल डाल सकते हैं या फिर वैसे भी रहे तो भी चलेगा। रात में सोने के पहले अपने तकिए के नीचे एक रुपये का सिक्का जरूर रख के सोइएगा और अगले दिन इस सिक्के को किसी पास के मंदिर में जाकर रखाइएगा या किसी पेड़ के नीचे रख दीजिएगा, फेंकिएगा मत, क्योंकि लक्ष्मी का अपमान नहीं करना चाहिए। दो हल्दी की गांठ लाल कपड़े पे रखकर माँ लक्ष्मी को जरूर अर्पित करें और फिर इसको धन के स्थान पे रख दें, धन की कमी नहीं होगा। तो ये हल्दी का प्रयोग आपको जरूर करना है। और अक्षत जो चावल है उसको एक चुटकी ले लें, इसको हल्दी से कलर करके दीपक में डालकर आप लाल धागे की बाती बनाकर घी डालकर फिर दीपक जलाएं तो जीवन की मुश्किलों से बाहर निकल। शाम के वक्त तुलसी के पौधे के नीचे एक घी का दीपक जरूर जलाइएगा और इसमें संभव हो तो एक लौंग डाल दें।
इससे घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहेगी, जीवन में खुशियां आती रहेगी।
आपके घर में तुलसी का पौधा तो होगा। अब इस पूर्णिमा तिथि के दिन आप मौली धागा, अगर मौली धागा नहीं है तो कच्चा सूत ले लें और उसको थोड़ा सा कुमकुम के सहारे कलर कर लें और फिर इसको तुलसी जी के पेड़ में बांध दें। बांध दें या हल्का सा आप उसके पेड़ के ऊपर डाल भी सकते हैं, लेकिन बांध दें तो ज़्यादा अच्छा है। लक्ष्मी स्थिर रहेगी, धन बढ़ेगा और साथ ही खुशियाँ आती रहेगी। ये प्रयोग इस पूर्णिमा को आप ज़रूर करें और फिर चमत्कार देखें।
तो अपने घर के मुख्य दरवाजे के चौखट पर एक दीपक जरूर जलाइएगा। एक दीपक पास के किसी भी भगवान के मंदिर में जला दें। अगर कहीं कोई सुनसान स्थान है तो वहाँ भी दीपक जला दें और पीपल के नीचे भी। पांच जगह पर मुख्य तौर पर दिया जलाने का विधान है। अपने घर में भी धूप दीप दिखाइए, लेकिन जब आप धूप दीप दिखाएंगे तो दिया में एक लौंग डालकर ही दिखाइएगा। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।